रोशनी और पुलकित की शादी तय होती है और उसके बाद आज वो दोनों पहली बार डेट पर आए होते हैं। पुलकित, तुम्हें कैसे पता कि मुझे नदी किनारे वाली डेट पसंद है? मैंने तुम्हारी सहेली तारा से पूछ लिया था कि तुम्हें क्या पसंद है और क्या नहीं, उसके हिसाब से ही ये डेट प्लान की है मैंने। ओह how sweet पुलकित, तुम सच में बहुत अच्छे हो। तुम भी रोशनी। पहले ही डेट पर रोशनी और पुलकित बहुत सारी बातें करते हैं और इसी तरह वो दोनों एक दूसरे से रोजाना मिलकर और भी ज्यादा करीब आते हैं। रोशनी अनाथ होती है और उसे बचपन से ही उसकी मामी ने संभाला होता है। उसकी मामी और पुलकित की माँ दोनों काफी अच्छी सहेलियां होती हैं। सारी तैयारियां हुई कि नहीं रेखा जी? कहा लतिका जी, अभी तो बहुत सारी बाकी है, बस चल रही है धीरे धीरे। यहाँ भी वही हाल है, वहाँ तो फिर भी आपके साथ हसमुख जी है, लेकिन यहाँ पर मैं अकेली ही हूँ। लेकिन कोई नहीं, मैं सारी तैयारियां कर लूंगी ठीक से। जी लतिका जी, अगर कोई मदद लगे तो कह दीजिएगा, ठीक है? ठीक है रेखा जी। रेखा और लतिका दोनों पहले से ही सहेलियां होती हैं, जिसके बाद उन दोनों की सहमति से पुलकित और रोशनी का रिश्ता तय होता है। एक दिन रोशनी और पुलकित दोनों एक पार्क में घूम रहे होते हैं, तभी उन्हें एक विज्ञापन दिखाई देता है, हनीमून ट्रिप ऑफर। वाओ, वैसे पुलकित, हम दोनों हनीमून के लिए कहाँ पर जाएंगे? हनीमून के लिए हम्म, पेरिस या स्विट्जरलैंड या फिर बाली या मालदीव्स। अमेजिंग, बहुत मजा आएगा। लेकिन रोशनी, जो रस्म हनीमून पर होने वाली है वो तो हम सुहागरात में ही कर लेंगे ना। अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। <laughs> वेल, मैं एक सच बात बताऊं तो मैं जितना शादी के लिए एक्साइटेड हूँ उतनी ही हमारे सुहागरात के लिए भी एक्साइटेड हूँ। मैं भी। <laughs> ये सारी बातों को लोगों ने कितने खराब तरीके से बताया है, लेकिन असल में सुहागरात के बाद ही दो लोग एक दूसरे के करीब आते हैं और एक दूसरे को समझ पाते हैं। हाँ पुलकित, तुम सही कह रहे हो। जैसे गुलाब देना, डेट पर जाना या प्रपोज करना, ये सारी रोमांटिक हरकतें नॉर्मलाइज की गई है। वैसे ही सुहागरात को भी नॉर्मलाइज कर देना चाहिए। रोशनी और पुलकित दोनों भी अपनी सुहागरात के लिए काफी एक्साइटेड होते हैं और उसकी प्लानिंग भी अभी से शुरू कर देते हैं। रात में फोन कॉल पर, डोंट वरी रोशनी, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा। अच्छा सा स्लो रोमांटिक म्यूजिक, खुशबूदार मोमबत्तियां और डिम लाइटिंग के साथ रूम डेकोरेट होगा। और हाँ, तुम्हें गुलाब बहुत पसंद है ना, तो मैं हमारी पूरी रूम गुलाब और गुलाब की पंखुड़ियों से ही डेकोरेट करूंगा ताकि तुम्हें उसकी महक आती रहे। ओह थैंक्स पुलकित। वैसे रेड तुम्हारा फेवरेट कलर है ना, तो मैं रेड कलर की ड्रेस पहनूंगी और तुम्हारा फेवरेट परफ्यूम भी लगाऊंगी, वही परफ्यूम जो तुमने मुझे पहले डेट पर गिफ्ट किया था। Thanks to you Roshni. Wow Pulkit, हमने कितनी सारी प्लानिंग की है। अब तो मैं हमारी सुहागरात का इंतजार ही नहीं कर सकती। कितना खूबसूरत पल होगा वो। हाँ रोशनी, बिल्कुल होगा, लेकिन तुम अब उसके बारे में ज्यादा मत सोचो। ठीक है Pulkit, love you. Love you too Roshni. Roshni और पुलकित की शादी को अब एक महीना ही बचा होता है। दोनों बेताब प्रेमी रोजाना कैलेंडर देख देख कर दिन काटने लगते हैं। उनसे अब इंतजार ही नहीं हो पाता। एक दिन वो दोनों साथ में फिल्म देखने जाते हैं। तभी वहां से निकलने के बाद इंतहा हो गई इंतजार की। उफ, ये इंतजार चाहे कितना भी कर लो, खत्म ही नहीं होता। डोंट वरी मेरे बेताब मंगेतर, सब कुछ होगा, बस हमें थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा। हाँ रोशनी, तुम्हें पता है हमारे प्यार में सबसे सुंदर क्या बात है? क्या पुलकित? सब्र। तुमने और मैंने आज तक किसी के साथ कुछ भी नहीं किया, यहाँ तक कि एक दूसरे के साथ भी नहीं, क्योंकि हम दोनों ऐसे प्रेमी को ढूंढ रहे थे जिसके साथ हम पूरी जिंदगी बिता सके। और शायद मेरे लिए वो तुम ही हो और मेरे लिए वो शख्स कोई और नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ तुम हो। एक दिन, मामी जी मैं टेलर के पास जाकर आती हूँ, तब तक आप घर के बचे कुचे सारे काम निपटा लीजिए, ठीक है? लेकिन रोशनी बिटिया, तुम अकेले क्यों जा रही हो? मैं चलती हूँ ना साथ में। नहीं मामी जी, मास्टर जी के पास जाकर मुझे तो बस लहंगे की फिटिंग देखनी है और कुछ नहीं। पहले ही आपके पास ढेरों सारे काम पड़े हैं, आप उन्हें निपटा लीजिए। उसके बाद हम दोनों को गहने देखने भी तो जाना है। हाँ रोशनी बिटिया, मेरे तो दिमाग से ही निकल गया था ये। मैं सारे काम फटाफट निपटा लेती हूँ, तुम संभल कर जाना। हाँ मामी जी। रोशनी गाड़ी में सवार होकर टेलर के पास जा ही रही होती है कि तभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है और जब उसे हॉस्पिटल में ले जाया जाता है तभी डॉक्टर एक चौंका देने वाली खबर देते। क्या हुआ डॉक्टर साहब? रोशनी, रोशनी ठीक तो है ना? ज्यादा गंभीर चोटें तो नहीं आई ना उसे? बताइए ना डॉक्टर साहब। रोशनी अंधी हो चुकी है।
इस एक्सीडेंट में उसकी आंखों की रोशनी जा चुकी है। ये सुनकर मामी जी और पुलकित के माता पिता एकदम से हैरान और हक्का बक्का रह जाते हैं। क्या ऐसा नहीं हो सकता, मेरी रोशनी रोशनी अंधी नहीं हो सकती, ये सब क्या हो गया? डिस्चार्ज होने के बाद रोशनी घर वापस आ जाती है और वो बहुत रोने लगती है। ये क्या हो गया मामी जी, मेरी तो जिंदगी ही बर्बाद हो गई। अब मैं क्या करूंगी? कितना कुछ देखना था मुझे, अब मेरी आंखों के सामने हमेशा हमेशा के लिए अंधेरा छा गया। बस बिटिया बस, मत रो मेरी बच्ची, अब मुझसे शादी कौन करेगा? मेरे सारे सपने टूट गए मामी जी। भगवान जी ने मेरे साथ इतना बुरा क्यों किया? पहले उन्होंने मेरे मम्मा पापा छीन लिए और अब मेरी आंखें, नाम रोशनी है लेकिन मेरी आंखों की रोशनी ही चली गई। अब मैं कैसे जीऊंगी मामी जी? अब तो पुलकित भी मुझे छोड़ देगा। तभी वहां पर पुलकित और उसके माता पिता आते हैं। ऐसा किसने कहा तुमसे रोशनी कि मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा? मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। हम सब और स्पेशली मैं तुम्हारे साथ हूँ। लेकिन पुलकित, ऐसी गलती मत करो, तुम मेरे प्यार के लिए अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो। एक अंधी बीवी के साथ तुम कैसे जी पाओगे? क्यों अपनी जिंदगी को नरक बना रहे हो पुलकित? रोशनी, मैंने तुम्हारे दिल से, तुम्हारे मन से प्यार किया है और तुम्हारा और मेरा मन एक ही है, उससे बढ़कर और क्या चाहिए? मैं अपनी सारी उम्र तुम्हारे साथ ही बिताना चाहता हूँ। लेकिन पुलकित, इस सब से अंकल आंटी को कितना दुख होगा। क्या तुमने उनके बारे में सोचा है? नहीं रोशनी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। वो दोनों तुम्हें मुझसे भी ज्यादा प्यार करते हैं। बहू बनने के पहले तुम उन दोनों की बेटी बन चुकी हो। हाँ रोशनी बेटा, हमें तुम्हारे अंधे होने से कोई ऐतराज नहीं और तुम्हें भी नहीं होना चाहिए। हाँ रोशनी बेटा, अब जो हुआ सो हुआ, उसे जीवन का एक हिस्सा मानकर उसके साथ जीना सीख लो और खुद से प्यार करो। तुम अंधी हो तो क्या हुआ, हम सब हैं ना तुम्हारे साथ। अपनों के साथ एक व्यक्ति पर कितने भी संकट क्यों ना आए, वो कभी अकेला नहीं होता। Thank you uncle aunty. फिर कुछ ही दिनों में रोशनी और पुलकित की धूमधाम से शादी होती है और आखिरकार वो घड़ी आ जाती है जिसका उन दोनों को बेसब्री से इंतजार होता है और वो होती है सुहागरात। रोशनी जैसे ही पुलकित के सहारे कमरे के अंदर आती है, वो रोने लगती है। कितनी बुरी किस्मत है मेरी, कितने अरमान सजाए थे मैंने। आज के इस सुहागरात का कितनी बेसब्री से इंतजार था हमें, लेकिन अफसोस मैं अपनी सुहाग की सेज देख ही नहीं पाऊंगी। तो क्या हुआ रोशनी, अगर तुम देख नहीं सकती तो महसूस तो कर सकती हो ना। प्यार भी तो कुछ ऐसा ही होता है, दिखता नहीं है लेकिन महसूस किया जाता है। यहाँ की हर एक चीज में मेरा एहसास है, मेरा प्यार बसा हुआ है रोशनी। हाँ पुलकित, इन गुलाब की खुशबू तुम महसूस कर सकती हो, मेरी रूह को तुम महसूस कर सकती हो, इस कमरे में जल रही खूबसूरत मोमबत्तियों को तुम महसूस कर सकती हो, और सबसे ज्यादा जरूरी, तुम मेरी मौजूदगी को महसूस कर सकती हो, और इसी से हमारी सुहागरात स्पेशल बनेगी। हाँ पुलकित, ये बात भी सही है। और वैसे भी सुहागरात को तो बत्ती बुझाकर अंधेरे में ही मनाया जाता है ना, तो क्यों रो रही हो तुम? <laughs> पुलकित तुम भी ना, लेकिन सच में thank you so much Pulkit, मुझे अपनाने के लिए और मुझे इतना प्यार देने के लिए। वरना तुम्हारी जगह अगर कोई और होता तो मुझे अकेला छोड़ देता, लेकिन तुमने मेरे अंधे होने के बाद भी मेरा इतना साथ दिया। रोशनी, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ और मेरा प्यार तुम पर कभी कम नहीं होगा। चलो अब मुझे एक किस्सी दे दो, वरना यूं ही रात बातों में कट जाएगी। <laughs> तुम भी ना पुलकित। पुलकित का प्यार और उसका साथ रोशनी को अपने अंधेपन का एहसास होने ही नहीं देता। वो दोनों सुहागरात मनाते हैं और ऐसे ही खुशी से अपना जीवन बिताते हैं। रितु और विराज एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। दोनों का रिश्ता भी पक्का हो चुका था, लेकिन रितु को ऐसा ससुराल चाहिए था जिसमें उसकी सास ना हो। मेरी होने वाली सास तो एक नंबर की हिटलर है। मैं जानती हूँ कि वो विराज की भाभी को किस तरह से ट्रीट करती है। इतिहास गवाह है, हर सास अपनी बहू को नौकरानी बनाकर ही रखती है, लेकिन मैं वो नौकरानी बिल्कुल नहीं बनूंगी। तो फिर तू क्या करेगी रितु? शादी करके तुझे ससुराल तो जाना ही होगा, अपनी सास का सम्मान करना होगा। नहीं, ससुराल में अगर सास ही नहीं होगी तो फिर किसी भी चीज की प्रॉब्लम नहीं होगी और मैं आराम से चैन की सांस ले पाऊंगी। लेकिन ऐसा पॉसिबल कैसे होगा रितु? उसका तोड़ भी है मेरे पास। तेरी वो आंटी फ्रेंड है ना, जो वो थिएटर में नाटक करती है? हाँ, उसका क्या रितु, तू मुझे उनसे मिलवा दे। अच्छा ठीक है बाबा, मिलवा दूंगी, लेकिन तेरी इस खुरापती खोपड़ी में आखिर चल क्या रहा है? मेरी होने वाली सास को घर से निकालने की प्लानिंग, और वह तभी पॉसिबल हो सकता है जब वो और गिरीश के पापा अलग हो जाएंगे, उनका तलाक होगा और उन दोनों को अलग करेगी हमारे किराए की सौतन। अच्छा, तो उस औरत को उन दोनों के बीच फूट डालने के लिए भेज रही है तू। हाँ, तू एकदम सही समझी। रितु की सहेली उसके इस काम में साथ देती है और वो उस औरत को पैसे देते हैं। ये लो आपके पैसे चमेली जी, आपको मेरे होने वाले सास ससुर को अलग करना है एंड मेक श्योर कि मेरी सास घर छोड़कर चली जाए, ताकि जब मैं विराज के साथ शादी करके उस घर में जाऊं तब मुझे अपनी सास की सेवा ना करनी पड़े। ठीक है रितु, बस तुम पैसे टाइम पर दिया करना, बाकी ये सुंदरता का पिटारा चमेली तुम्हारे उस बूढ़े ससुर को अपना दीवाना तो बनाकर ही रहेगी। हाँ तो शुभ काम में देरी कैसी, जाओ। सुबह के इस वक्त गिरीश अंकल बगीचे में घूमते रहते हैं। ठीक है। फिर चमेली उस बगीचे में चली जाती है और वहां जाकर वो गिरीश को देखती है और उसके पास बैठ जाती है। जी खोलिए ना, मुझसे तो खुल ही नहीं रहा है। क्या क्या खोलने की बात कर रही है आप? हाँ जी, मैं तो ये कलाई पर बंधे हुए टाइट धागे की बात कर रही हूँ, आपको क्या लगा? उम, कुछ भी तो नहीं। गिरीश चमेली के हाथ का धागा खोल देता है और तभी अचानक से चमेली उठकर वहां से जाने लगती है और जानबूझकर पत्थर से टकराकर गिरीश की गोदी में गिर जाती है। अरे आप ठीक तो है ना? जी आपने बचा लिया तो मैं ठीक तो होऊंगी ना? जी चलिए ना, एक एक हो जाए। एक एक? अरे बाबा एक एक चाय। जितने तेज आपके पैर चलने चाहिए वही इस उम्र में आप अपना दिमाग तेज चलाते हैं। <laughs> रितु और उसकी सहेली उन दोनों के सारे फोटोज क्लिक करती है। फिर गिरीश चाय पीने के लिए मना करता है, लेकिन उसके बावजूद भी चमेली उसे जबरदस्ती चाय के स्टॉल पर ले जाती है। वहां पर भी रितु और उसकी सहेली उनके फोटोज क्लिक करते हैं। फैंटास्टिक, यही तो चाहिए था मुझे और वही हो रहा है अब। कल हम इन फोटोज को उनके घर भेज देंगे। अगले सुबह जब अखबार वाला घर के गेट पर अखबार छोड़कर जाता है, तभी वहां पर रितु भी चुपके से वो सारे फोटोज छोड़ देती है। जब शालिनी उन फोटोज को देखती है तभी, ये क्या, ये मेरा बुढ़ा पति इस बुढ़िया के साथ क्या कर रहा है? आखिर क्या चल रहा है इन दोनों के बीच? फिर शालिनी गिरीश की पिटाई करती है। ये सब क्या है? ये तस्वीरें, ये लड़की कौन है? पापा, आपका अफेयर चल रहा है? अरे बाबा, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम दोनों अपने मेल से भरे दिमाग में सोच रहे हो। ये तो कल ही मुझे पार्क में मिली थी और फिर मुझे चाय पिलाने के लिए भी ले गई। चुप रहो तुम, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे के साथ लव लपाटा कर रहे हो। इस उम्र में ये सब करते हुए आपको शोभा नहीं देता पापा। विराज, मेरा विश्वास करो बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं सिर्फ कल ही इस औरत से मिला हूँ। क्या आप पक्का सच कह रहे हैं? हाँ मेरी माँ। ठीक है फिर। और इस तरह से शालिनी और गिरीश की लड़ाई रुक जाती है। लेकिन चमेली अब हर रोज उस पार्क में आने लगती है और वो किसी ना किसी बहाने से गिरीश के साथ बात करने लगती है। एक दिन वो पार्क में बेहोश होने का नाटक करती है और तभी गिरीश बहुत घबरा जाता है। अरे ये क्या, इन्हें चक्कर कैसे आ गई? पानी। आंखों पर पानी छिड़कने के बाद भी चमेली होश में नहीं आने का नाटक करती है। लगता है इन्हें हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा। वही रितु भी विराज के पास झूठ मूठ के कटी उंगली लेकर जाती है और शालिनी और विराज वो देखकर चौंक जाते हैं। हे भगवान, रितु बेटा, ये क्या हो गया तुम्हारी उंगली पर? वो दरअसल सब्जी कट करते हुए मुझे चाकू लग गया। बेटा जा, इसे हॉस्पिटल लेकर जा और इसे एक इंजेक्शन लगवा दे, वरना सेप्टिक इन्फेक्शन हो जाएगा। हाँ माँ। शालिनी आंटी, आप भी चलिए ना हॉस्पिटल में हमारे साथ। मेरे तो माँ पापा भी नहीं है और आप जब मेरे साथ होती हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। ठीक है रितु, चलो। ये तो सिर्फ एक बहाना है, हॉस्पिटल में तो कुछ और ही बम फूटने वाले हैं। <laughs> रितु का नाटक कामयाब हो जाता है और वो शालिनी और विराज के साथ हॉस्पिटल पहुंच जाती है। और तभी वहां पर शालिनी गिरीश को चमेली को उठाए हुए देख लेती है। आप, वो भी यहाँ पर? इसका मतलब आपने हमसे कल झूठ कहा था। आपने मेरी झूठी कसम खाई थी। आपका सच में इस चुड़ैल के साथ चक्कर चल रहा है। नहीं शालिनी, जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ भी नहीं है। शालिनी गुस्सा और दुखी होकर वहां से चली जाती है और अब वो गिरीश से सीधे मुंह बात भी नहीं करती और उससे कटी कटी सी रहने लगती है। फिर एक दिन अचानक गिरीश को वीडियो कॉल आता है। तुम, अब क्या बचा है? एक तो पहले ही तुम्हारी वजह से मेरे घर में बहुत कलेश हुआ है। सुनिए ना, इतना क्या भाव खा रहे हो? मैं जानती हूँ कि आप मेरी फिक्र क्यों करते हैं, क्योंकि आपके मन में भी मुझे देखकर लड्डू फूटते हैं, है ना? <laughs> हाँ, मेरा मतलब नहीं यार, मेरी एक बीवी है, मेरे बेटे की शादी है कुछ दिनों में, ऐसे मत करो और मुझे बख्श दो। नहीं, चमेली अगर कोई बात ठान लेती है तो वो तो करके ही रहती है। ये सारी बातें शालिनी सुन लेती है और तभी वो और भी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। शालिनी, मेरी बात तो सुनो। सुनने के लिए कुछ और बचा भी है क्या? आपकी और आपकी प्रेमिका की बातें सुनकर ही मेरा मन भर गया। अब बस ऐसा लग रहा है कि आपको छोड़कर ही चली जाऊं। शालिनी, सुनो तो मेरी बात। शालिनी वहां से चली जाती है। अगले दिन शालिनी रितु के जोड़े के बारे में बात करने के लिए उसके घर जाती है और तभी वो वहां पर चमेली को देखती है। प्लान तो एकदम सही जा रहा है। उस बुढ़िया और बुढ़ाऊ के बीच दूरियां भी आने लगी है। ऑसम, बस यूं ही उन दोनों के बीच फासले बढ़ाती रहूं ताकि मेरी होने वाली सास मेरे होने वाले ससुर को तलाक दे दे या फिर घर ही छोड़कर चली जाए, जिसके बाद मैं आसानी से उस घर में चैन की सांस ले पाऊंगी। क्या इसका मतलब ये सारा किया धरा इस रितु का है? फिर शालिनी गिरीश और विराज को कॉल करके रितु के घर बुलाती है और उन दोनों के सामने भी रितु का असली चेहरा आ जाता है। छी रितु छी, तुम इतनी नीच हरकत कर सकती हो ये मैंने कभी नहीं सोचा था। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी रितु। शादी के पहले ही तुम मेरी माँ का तलाक कराने चली थी और वो भी अपनी स्वार्थ के लिए। मुझे माफ कर दो विराज, गिरीश अंकल, शालिनी आंटी, वो मैं डर गई थी। I am really sorry. तुमने जो किया है वो सरासर गलत है। अरे तुम क्या मेरे माँ पापा को अलग करोगी? अभी इसी वक्त मैं तुमसे अलग होता हूँ। शादी के सारे कस्मे वादे इसी वक्त तोड़ता हूँ। नहीं करनी मुझे तुमसे शादी। नहीं विराज, प्लीज ऐसा मत बोलो। मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम्हारे जैसे फैमिली मुझे कहीं नहीं मिलेगी। अब बहुत देर हो गई है रितु। जो लड़की मेरे माँ पापा के साथ ऐसा कर सकती है वो मेरी बीवी बनने के लायक ही नहीं है। दफा हो जाओ मेरी जिंदगी से। चलिए माँ पापा। फिर विराज अपने माँ पापा के साथ वहां से चला जाता है और रितु अपने ही खोदे गड्ढे में बुरी तरह गिर जाती है।